हेलो फ्रेंड्स, आज हम टेंस सीरीज़ का टेंथ वीडियो देखेंगे। इस वीडियो में हमें देख, हमें देखना है पास्ट परफेक्ट CONTINUOUS TENSE। इससे पहले हमने प्रेजेंट के सारे पार्ट और पास्ट का, पास्ट का प्रेजेंट कंटिन्यूअस, सॉरी पास्ट का सिंपल कंटिन्यूअस और परफेक्ट टेंस देख लिया है। आज हमें देखना है पास्ट परफेक्ट CONTINUOUS TENSE। तो अगर किसी भी वाक्य के, किसी भी सेंटेंस के लास्ट में अगर रहा था आ जाए और साथ में समय हो, तब हम कहते हैं पास्ट परफेक्ट CONTINUOUS TENSE है ये। रूल क्या है? हेल्पिंग वर्ब यूज होता है यहाँ पर हैड बीन, चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल हो। मेन वर्ब होता है आईएनजी। जैसा कि हमने पहले भी देखा है कि कोई भी CONTINUOUS TENSE है उसमें वर्ब में आईएनजी लगाते हैं हम। जैसे हमने देखा था प्रेजेंट का CONTINUOUS TENSE, उसमें भी मेन वर्ब में आईएनजी लगा था। प्रेजेंट का परफेक्ट CONTINUOUS TENSE देखा था, उसमें भी मेन वर्ब में आईएनजी लगा था। ठीक है, पास्ट का हमने कंटिन्यूअस देखा था, उसमें भी मेन वर्ब में आईएनजी लगा था। ठीक है, तो पास्ट परफेक्ट CONTINUOUS TENSE में भी मेन वर्ब में आईएनजी लगेगा। इस तरह जब हम फ्यूचर का पढ़ेंगे तो फ्यूचर के कंटिन्यूअस में भी आईएनजी लगेगा और परफेक्ट कंटिन्यूअस में भी आईएनजी लगेगा। ठीक है, तो समय ना खराब करते हुए पास्ट परफेक्ट CONTINUOUS TENSE स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा, सबसे पहला हमारा जो सेंटेंस है वो है वह 10 मिनट से चाय पी रहा था। ये अफर्मेटिव है। ठीक है, क्यों अफर्मेटिव है? क्योंकि इसमें नहीं और क्वेश्चन वाले शब्द नहीं है। ठीक है, तो अफर्मेटिव के रूल क्या पढ़ा था हमने? रूल ये पढ़ा था कि सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब और main verb, preposition, object, time. ये इस सीरीज में हर एक सेंटेंस में आता रहेगा, चाहे वो अफर्मेटिव हो, नेगेटिव हो, इंटरोगेटिव, नेगेटिव इंटरोगेटिव या डब्ल्यू एच फैमिली इंटरोगेटिव हो। ये हमने पहले के वीडियोस में देख रखा है। ठीक है, सेकेंड वीडियो में मैंने, मतलब हमने सेंटेंसेस के बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पर वह 10 मिनट से चाय पी रहा था, ये कौन सा है? अफर्मेटिव है। ठीक है, तो सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आएगा मेन वर्ब, ठीक है, उसके बाद आएगा प्रीपोजिशन, फॉर हो गया, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो he had been drinking tea for 10 minutes, ये हमारा सेंटेंस हो गया। ठीक है, तो इसको दोबारा से मैं बता देता हूँ। सब्जेक्ट, ये हो गया हेल्पिंग वर्ब, ये हो गया मेन वर्ब, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट, यहाँ पर प्रीपोजिशन नहीं था लेकिन यहाँ पर प्रीपोजिशन फॉर यूज हो गया, उसके बाद हमारा समय हो गया। अब ये फॉर यहाँ पर यूज हुआ है, तो एक यूज होता है सिंस और दूसरा यूज होता है फॉर। किसके लिए? से के लिए। ठीक है, अगर हमें से लिखना हो, से की इंग्लिश लिखनी हो, तो एक बार सिंस यूज होता है, एक बार फॉर यूज होता है। यहाँ पर देखो फॉर यूज हुआ है, तो सिंस कब यूज होता है? जब घड़ी और कैलेंडर में टाइम या डे डेट हो तो हम सिंस यूज़ करते हैं, अगर घड़ी कैलेंडर में ना हो तो हम फॉर यूज़ करते हैं। लाइक एग्जांपल अगर हम देखें 10 मिनट कैलेंडर में, घड़ी में, सॉरी घड़ी में ही, घड़ी में 10 मिनट नहीं होते तो यहाँ पर फॉर लगा, 5 मिनट भी नहीं होते तो फॉर लगा।
ठीक है? आ, आने वाले एग्जाम्पल्स में हम फिक्स टाइम मतलब घड़ी और कैलेंडर वाला भी समय देखेंगे जिससे हमें पता चल जाएगा कि वहाँ पर सिंस यूज़ होगा। ठीक है? तो वह दस मिनट से चाय पी रहा था। He had been drinking tea for ten minutes मैं पाँच मिनट से चाय पी रहा था। I had been drinking tea for five minutes तुम पंद्रह मिनट से चाय नहीं पी रहे थे। You had not been drinking tea for fifteen minutes जैसा कि हमने इंट्रोगेटिव नेगेटिव वाले में रूल पढ़ा था। नेगेटिव वाला पहले देख लेते हैं। Subject helping verb helping verb के बाद जस्ट नॉट आ जाता है। तो यहाँ पर देखो हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या आ गया? नॉट आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर बात देखने वाली कि हेल्पिंग वर्ब जो है वो हैड बीन है तो नॉट लगेगा हाँ हैड बीन नॉट लगेगा तो क्या लगता है यहाँ पर? हैड नॉट बीन लगता है। ठीक है तो हैड बीन के बीच में क्या लगेगा? नॉट अब कितने भी टेंसेस पढ़ लो आप, या हेल्पिंग वर्ब पढ़ लो मोडाल्स का, ठीक है? जैसे मोडाल्स में हम पढ़ते हैं कुड हैव जैसे मोडाल में हम पढ़ते हैं कुड हैव तो इसका अगर नेगेटिव लिखना हो तो कुड नॉट हैव लिखते हैं, ठीक है? इसी तरह हैड नॉट बीन लिखेंगे हम। क्या आप दस मिनट से चाय पी रहे थे? तो had you been drinking tea for ten minutes तुम दस मिनट से चाय क्यों पी रहे थे? Why had you been drinking tea for ten minutes क्यों है? तो डब्ल्यू एच फैमिली आ गया। तो डब्ल्यू एच फैमिली में डब्ल्यू एच वाला पहले वर्ड आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर आपका मेन वर्ब है ना? ऑब्जेक्ट प्रीपोजिशन टाइम इस तरह से सीरीज़ अरेंज होती है, जो कि यहाँ पर देख लो लिखा हुआ है। W H family helping verb subject not main verb preposition object time ठीक है? ये हमारा थोड़ा एग्ज़ाम्पल था। अब हम और एग्ज़ाम्पल देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं अफर्मेटिव का एग्ज़ाम्पल मैं एक घंटे से आम खा रहा था। I had been eating mango for an hour ठीक है? हम दो साल से अंग्रेज़ी सीख रहे थे। वी हैड बीन लर्नड अब यहाँ पर लर्न गलत है। यहाँ पर आएगा I N G ठीक है? ये टाइपिंग एरर हो गया है। सॉरी इसके लिए। ठीक है? We had been learning English for two years they had been reading book since morning अब देखो सुबह जो है वो फिक्स होता है। ठीक है? इसलिए यहाँ पर सिंस यूज़ हुआ है। ठीक है? I had been writing the letter for ten minutes Rahul had been watching movies since two o'clock अब देखो दो बजते हैं, ठीक है? घड़ी में दो बजते हैं टू ओ क्लॉक इसलिए यहाँ पर क्या लग गया सिंस वह 2015 से परीक्षा की तैयारी कर रहा है। अब देखो 2015 कैलेंडर में होता है तो यहाँ पर क्या यूज़ होगा? सिंस ठीक है? क्या यूज़ होगा? Since he had been preparing for the exams since 2015 she had been cooking dinner for two hours for twelve hours since morning for ten hours ठीक है? For an hour for two years इस तरह से हम, अब देखो यहाँ पर लर्नड गलत हो गया, यहाँ पर भी क्या आएगा? लर्निंग आएगा। थोड़ा टाइपिंग एरर हो गया। अगेन सॉरी इसके लिए, ठीक है? आगे चलते हैं। वह सुबह से किताब नहीं पढ़ रहे थे, ये सारे कौन से हैं? नेगेटिव वाले हैं, ठीक है? तो देख लेते हैं आगे।
They had not been reading since, uh, book since morning. I had not been writing the letter for 10 minutes. Rahul had not been watching movies since 2 o'clock. He had not been preparing for the exam since 2015. She had not been cooking dinner for 2 hours. I had not been working for 12 hours. इस तरह से एग्जाम्पल्स आप समझ सकते हो। हम इंट्रोगेटिव देखते हैं। इंट्रोगेटिव में सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर मेन वर्ब, ऑब्जेक्ट, प्रीपोजिशन, इस तरह से सीरीज चलती है। तो had I been eating mango for an hour, क्या तुम 2 साल से अंग्रेजी सीख रहे थे? तो had we been learning English for 2 hours. ठीक है, तो इस तरह से सारे एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो, बहुत इजी समझ आ रहा होगा आपको। क्या राहुल 2 बजे से फिल्म देख रहा था? Had Rahul been watching movie since 2 o'clock. ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं हम। वर्किंग, कुकिंग, स्लीपिंग सारा सब ठीक है। ठीक है, चलो अब हम नेगेटिव इंटरोगेटिव देख लेते हैं। क्या मैं 1 घंटे से आम नहीं खा रहा था? तो रूल क्या है इसका? सबसे आता है हमारा, सबसे पहले आता है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद प्रीपोजिशन, उसके बाद ऑब्जेक्ट, उसके बाद टाइम। तो देखो हैड आ गया हमारा सब-, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट आई, फिर नॉट। ठीक है, हा, आ, जो हेल्पिंग वर्ब का लास्ट वाला, जो सेकंड वाला हेल्पिंग वर्ब होता है वो बीन आ गया। ठीक है, उसके बाद आ गया मेन वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर आ गया फॉर के साथ टाइम। ठीक है, had we not eaten, had we not been learning English for 2 years, had they not been reading book since morning, had I not been writing letter for 10 minutes, had Rahul not been watching movie since 2 o'clock, had he not been preparing for the exam since 2015। इस तरह से आप एग्जाम देख सकते, एग्जाम्पल देख सकते हो आप। उसके बाद हम W H family negative interrogative देखते हैं। तुम सुबह से क्या खा रहे थे? ठीक है, तो क्या अगर लास्ट में आ जाए, मतलब सब्जेक्ट के बाद अगर क्या आ जाए, तो ये हमारा डब्ल्यू एच फैमिली होता है, हमने पहले की वीडियोस में देख रखे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली क्या की इंग्लिश क्या होगी? व्हाट। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या यूज होगा? हैड। क्यों? क्योंकि रहे थे आया है और साथ में समय है। ठीक है, इसलिए हमारा कौन सा टेंस बना ये? पास्ट का परफेक्ट और continuous, past perfect continuous tense. उसमें हेल्पिंग वर्ब यूज होता है हैड, ठीक है, और मेन वर्ब में I N G लगता है। तो what had you been eating since morning, who had been learning English for 2 years, which book had she been reading for a month, why had he been picking, uh, packing his things since yesterday, which movie had Rahul been watching for 3 hours, where had they been going for 2 days, how long had he been waiting for us. सीमा सुबह से अपनी गुड़ियों से खेल रही थी। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर 10 एग्जाम्पल्स हैं, एक्सरसाइज है। आप इसको यहाँ पर पहले अपनी कॉपी में नोट करें, फिर इसको ट्रांसलेट करें। ट्रांसलेट करके जो भी सही है आप मैच करें। मैं इसका आंसर दिखाता हूँ आपको, ये रहा इसका आंसर, इसके आंसर्स। ठीक है, मैच कर लो और कमेंट करके बताओ कितने आपके आंसर सही हुए, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। क्या कमियां ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।